ब्लड सैंपल हेमोलिसिस होता है मतलब क्या होता है? आपको ये वीडियो क्यों देखना चाहिए? अगर आपका मेडिकल क्षेत्र से कोई संबंध नहीं है तो आप कहेंगे मुझे इसका क्या फायदा, और अगर आप एक मेडिकल फील्ड के हैं तो आपको ये मालूम होना बहुत जरूरी है। तो अगर आप मेडिकल क्षेत्र से कोई संबंध नहीं है तो आपको जब भी ब्लड चेकअप करने के लिए गए होंगे या आपके कोई रिश्तेदार के साथ गए होंगे तो आपने ये सुना होगा कि उसका ब्लड सैंपल दोबारा लेना पड़ेगा क्योंकि सैंपल लिया था वो हेमोलाइज हो गया। तो ऐसा क्यों होता है, आज हम जानेंगे इसी वीडियो में। वीडियो को लाइक जरूर कीजिए दोस्तों। तो आज हम जानेंगे कि ब्लड सैंपल हेमोलाइज होने के कारण क्या-क्या होते हैं। ब्लड चेकअप करने के लिए पेशेंट का ब्लड सैंपल लेना पड़ेगा। इसके लिए आपको एक प्रॉपर नॉलेज की जरूरत होगी। तो ब्लड सैंपल कलेक्शन कैसे करते हैं ये जानते हैं। सबसे पहले पेशेंट का आइडेंटिफिकेशन करना पड़ेगा, बाद में पेशेंट के बाजू से ब्लड सैंपल लेना होगा, उसके बाद ट्यूब में उसे डालना होगा। ये होता है ब्लड सैंपल कलेक्शन। ये तो सब ठीक है, लेकिन ब्लड सैंपल हेमोलाइज क्यों होता है भाई? लेकिन इसमें गलत क्या हो सकता है? तो चलिए मैं बताती हूँ। एक, पेशेंट को टोर्निक्वेट बांधते समय उसे टाइट करें, लेकिन दो मिनट से ज्यादा न बांधे, इससे ब्लड सैंपल हेमोलाइज होने का चांसेस बढ़ जाते हैं। दो, दूसरा कारण है, जब आप सैंपल कलेक्शन करने से पहले स्पिरिट लगाते हैं तब उसे पूरी तरीके से सूखने दे, वरना वो ब्लड में मिक्स हो जाएगा और आरबीसी को खराब करेगा या कहिए तोड़ देगा, या सिंपल भाषा में कहे तो टुकड़े टुकड़े कर देगा। तीन, निडल को एक बार प्रिक करने के बाद ब्लड नहीं आता तो वो फिर से उसी पेशेंट को दोबारा प्रिक करते समय उसी नीडल से प्रिक करते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए, उसे दूसरी नीडल से बदले। चार, प्रिक करने के बाद सिरिंज के पिस्टन को जोर से न खींचे, इससे सैंपल हेमोलाइज होने के चांसेज बढ़ जाते हैं। पाँच, जब आप ट्यूब में सैंपल डाल रहे हो तो धीरे से डालें या फिर निडल निकालकर ट्यूब का ढक्कन खोलकर धीरे से सैंपल डालें, जो कि दो एम एल सैंपल होना चाहिए। छह, सैंपल मिक्सिंग करते समय स्लोली करें, ज्यादा जोर से ना करें और जिस ट्यूब को मिक्स करने की जरूरत है उसे ही मिक्स करें। सात, अगर आप सैंपल को एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहे हो तो उसे उचित टेम्परेचर यानी दो डिग्री से लेकर आठ डिग्री के बीच में सैंपल को रखना चाहिए, तभी उस सैंपल के रिजल्ट अच्छे से आएंगे, वरना वो सैंपल हेमोलाइज होंगे और उसके रिजल्ट गलत आएंगे।